आज Gujarat के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में tejashwi yadav के सुनवाई होने वाली है और इस सुनवाई में अंदेशा जताया जा रहा है कि उनकी विधायकी जा सकती है और उनके चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध भी लगाया जा सकता है। वहीं tejashwi yadav ने मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा कि CBI और Ed उन्हें कभी भी गिरफ्तार कर सकती है और उन्होंने ये अहम खुलासे किए हैं जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. दरअसल आपको बताते चले कि CBI और Ed ने लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में कई सारे अहम खुलासे किए हैं और इसके बारे में जब पत्रकारों ने, मीडिया ने tejashwi yadav से सवाल किया तो tejashwi yadav ने साफ-साफ कहा और उनके चेहरे पर डर साफ-साफ झलक रहा था। दरअसल उन्होंने मीडिया से कहा कि पहले उनका नाम चार्जशीट में नहीं था, लेकिन उनका नाम सप्लीमेंट्री के तौर पर सप्लीमेंट्री के तौर पर डाला जा सकता है और उनकी भी गिरफ्तारी की जा सकती है। और इसके लिए उन्होंने भाजपा को जिम्मेदार ठहराया है, CBI और Ed को भाजपा का तोता बताया है और इसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि भाजपा उनसे डर गई है और कर्नाटक में भाजपा चुनाव हारने के बाद बौखला गई है और इसी बौखलाहट में उन पे कार्रवाई हो रही है। आपको बताते चले कि अभी से दो दिन पहले ही उनकी माताजी और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी से Ed ने दिल्ली के अपने हेडक्वार्टर में पूछताछ की थी और मैराथन पूछताछ हुई थी। आपको बताते चले कि लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में लालू का पूरा परिवार फंसता हुआ नजर आ रहा है, जहां लालू यादव और राबड़ी देवी इस मामले में जमानत पे बाहर है। वहीं tejashwi yadav और उनकी बड़ी बहन मीसा भारती से Ed और CBI की मैराथन पूछताछ हो चुकी है और बताया तो यहां तक जा रहा कि दरअसल CBI और Ed ने जो चार्जशीट दाखिल की है उसमें tejashwi yadav का भी नाम है और tejashwi yadav का नाम आ जाने से ये साफ-साफ पता चल रहा है कि अब tejashwi yadav आने वाले समय में कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। आज नहीं तो कल उनकी गिरफ्तारी पक्की है और उनको जेल जाना पड़ेगा। अब वो जेल कब जाते हैं ये CBI और Ed पर डिपेंड करता है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल उन्होंने भाजपा पर ये बौखलाहट का आरोप लगाया है और कहा है कि बौखलाहट में कार्रवाई कर रही है और Bihar में उसे लालू प्रसाद यादव की पार्टी राजद हो या Nitish Kumar की जदयू से काफ़ी खतरा है और ये बात सही भी है क्योंकि Bihar में BJP की स्थिति बदतर हो चुकी है और सिर्फ BJP की स्थिति Bihar में ही बदतर नहीं हुई है बल्कि देश के कई राज्यों में बदतर हो चुकी है। हिमाचल हारने के बाद, उसके बाद कर्नाटक हारने के बाद BJP सच में बौखला गई है और BJP दरअसल जिन वादों को लेकर के, जिन संकल्प को लेकर के सत्ता में आई थी, केंद्र सरकार में आई थी, वो अपना वादा पूरा नहीं कर पा रही है। और दरअसल उसके जो भी मोदी के नाम पर जो भी सांसद या विधायक जीतते हैं वो दरअसल मोदी के नाम पे वोट मांगा जाता है और मोदी के नाम पे जीतते हैं, लेकिन ये लोग धरातल पर ज़मीन पर किसी प्रकार का कोई भी काम नहीं करते और मोदी के नाम का फायदा ये लोग उठाते हैं। लेकिन मोदी के नाम का भी क्रेज अब दिन प्रतिदिन कम होते चला जा रहा है, जो कि कई सारे विधानसभा चुनाव जो कई राज्यों में हुए हैं उससे साफ साफ पता चलता है। वहीं लोगों का तो यहाँ तक कहना है कि कर्नाटक की हार अभी झांकी है, कर्नाटक की हार अभी झांकी है, एमपी राजस्थान अभी बाकी है, क्योंकि मोदी सरकार जिन वादों को लेकर के सत्ता में आई थी, चाहे वो महंगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, ये सारे मुद्दों पर वो फेल हो रही है और ना तो रोजगार मिल रहा है और ना ही महंगाई पे कंट्रोल हो पा रहा है और जो विकास होना चाहिए था उस प्रकार का विकास भी नहीं हो रहा है। यहाँ तक कि कई सारी सरकारी संस्थानों का प्राइवेटाइजेशन किया जा चुका है और नौकरी तो अब मिलनी मुश्किल हो चुकी है। और इसी का परिणाम है कि दरअसल अब लड़कों की शादी भी नहीं हो पा रही है, क्योंकि बेरोजगार लड़के से शादी आखिर करता कौन है, तो शादी ब्याह पर भी आफत पड़ चुका है। अब जरा सोचिए कि Bihar की एक घटना है कि जहां पर एक सावले लड़के का कलर सावला था, उसको देखकर लड़की ने शादी से इनकार कर दिया। यानी कि अब कलर पे जो है सो शादी से इनकार किया जा रहा है कि लड़का सावला है, लड़का बेरोजगार है। उसे ही आपको बताते चले कि दरअसल tejashwi yadav का ये कहना एकदम सही है कि BJP बौखला गई है और BJP बौखलाहट में कुछ भी कर सकती है। लेकिन वहीं tejashwi yadav को भी ये समझना पड़ेगा कि जिस लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में उनका नाम उन्हीं के द्वारा बताया गया है कि दरअसल उन्होंने मीडिया से बात करते हुए खुद बताया कि उनकी गिरफ्तारी कभी भी हो सकती है और सप्लीमेंट्री के तौर पर उनका नाम चार्जशीट में डाला जा चुका है। दरअसल ये बात उन्होंने खुद कही है। और आपको बताते चले कि जिस प्रकार से साल 2004 से लेकर 2009 के बीच जब लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे, जिस प्रकार से जमीन लिखवा करके और नौकरी देने का जो मामला सामने आया और इसमें कई सारे अहम खुलासे भी CBI और Ed द्वारा किए गए हैं, जिसके बारे में पूरी डिटेल हम कि किन-किन जो लोगों से जमीनें लिखवाई गई और किन-किन लोगों को नौकरी दी गई, इसका डेटा भी अब आ गया है और CBI और Ed की तरफ से इसका डेटा आ गया है, जो कि हम आगे आपको अपनी रिपोर्ट में बताएंगे, अगली सॉरी अगली रिपोर्ट में बताएंगे, अगला वीडियो आप देख लीजिएगा। वहीं आपको बताते चले कि ये बात अब CBI और Ed के पास काफ़ी सारे सबूत मिले हैं। वहीं कई सौ करोड़ कई सौ करोड़ tejashwi yadav के अकाउंट से ट्रांसफर होने के भी सबूत मिले हैं। और राबड़ी देवी से दरअसल ये सवाल जब Ed से उनकी पूछताछ चल रही थी, Ed पूछताछ कर रही थी दिल्ली हेडक्वार्टर में, तो Ed ने यह भी सवाल राबड़ी देवी से किया कि आखिर उनके tejashwi yadav के अकाउंट से जो कैश उनको मिला, जब राबड़ी देवी से पूछा गया कि आपने अगर ज़मीन बेचा तो आपको मात्र साढ़े तीन लाख रुपया मिला, तो फिर वो पैसा जो है, आखिर इतना सारा पैसा tejashwi yadav के अकाउंट से कैसे ट्रांसफ़र हुआ और tejashwi yadav उस समय नाबालिग थे तो आखिर उनका अकाउंट जो है कौन हैंडल करता था, ये सवाल भी राबड़ी देवी से पूछा गया है। और राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव इस मामले में जमानत पर बाहर है और लालू प्रसाद यादव को जो जमानत मिली है वो स्वास्थ्य कारणों से मिली थी। आपको बताते चले कि लालू प्रसाद यादव का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है और लालू प्रसाद यादव फिर से सिंगापुर जाने वाले हैं और सिंगापुर फिर से वो चेकअप के लिए जाने वाले हैं। और इसी सिलसिले में लालू प्रसाद यादव और उनकी पत्नी राबड़ी देवी चार दिन पहले पटना से दिल्ली गई थी और दिल्ली से उन्हें सिंगापुर जाना है, लेकिन इसी बीच राबड़ी देवी को Ed ने बुला लिया और गहन पूछताछ हुई है जिसमें अहम खुलासे हुए हैं। और अहम खुलासे होने के बाद और यह अंदेशा जताया जा रहा कि अब, अब CBI tejashwi yadav को कभी भी गिरफ्तार कर सकती है। और ये खबर जैसे ही बाहर निकल के सामने आई और मीडिया और पत्रकारों ने जब tejashwi yadav से सवाल करना शुरू कर दिया तो tejashwi yadav के चेहरे पे घबराहट साफ-साफ दिख रही थी। हालांकि इसका आरोप उन्होंने भाजपा पे मढ़ दिया और भाजपा पे आरोप लगा दिया कि दरअसल भाजपा अपने जो कर्नाटक चुनाव हारी हो या हिमाचल का चुनाव हारी हो, इससे बौखला करके राजद के नेता पर कार्रवाई कर रही है। tejashwi yadav से भाजपा डर चुकी है और जो कि हकीकत भी है। और इस मामले में जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आपको जरूर बताएंगे। इससे अगला रिपोर्ट जो आने वाला है उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर राबड़ी देवी, मीसा भारती और tejashwi yadav के नाम पर किन-किन लोगों से जमीन लिखवाई गई, किन-किन लोगों को नौकरी दी गई। तो बने रहे हमारे साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि अगली रिपोर्ट की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.